बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ैन अब्बास और आप देख रहे हैं Zain Entertainment. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के एक ऐसे मशहूर फ्रॉडस्टर के बारे में बताऊंगा जिसने भारत के मशहूर ताजमहल को ही बेच दिया था। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिन दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, ये कहानी एक नटवरलाल नामी शख्स की है जिसने अपने तेज़ दिमाग से काफ़ी लोगों को बेवकूफ़ बनाया। और जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्ट में ही बता दिया था कि इस आदमी ने भारत के ताजमहल को ही बेच दिया था। दोस्तों, ये शख्स 1912 में इंडिया के एक शहर बिहार में पैदा हुआ था। दोस्तों, स्टार्टिंग में बचपन से ही इसे लॉ पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। फिर दोस्तों, इसने वकालत की तालीम हासिल करके एक बहुत बड़ा वकील बन गया। लेकिन दोस्तों, ये वकील बनने के बाद भी इसके दिमाग में वो चालाक फ्रॉड अभी भी मौजूद था। दोस्तों, वकील बनने के बाद भी ये बंदा जाली सिग्नेचर करके बहुत से ऐसे चोरी के और बहुत से ऐसे बुरे काम भी सर अंजाम देता था। फिर इसी तरह ही जाली सिग्नेचर करके इसने पहली कमाई में ही हज़ार रुपये कमा लिए। दोस्तों, हज़ार रुपये उस ज़माने में बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। और दोस्तों, एक और बात, ये बंदा जाली सिग्नेचर करने में इतना माहिर था कि इसके सिग्नेचर को पकड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। यहाँ तक कि इसने उस दौर के प्राइम मिनिस्टर के भी सिग्नेचर ये कर लेता था। और दोस्तों, इसी सिग्नेचर करने की वजह से ही इसने अपने इस फ्रॉड और चोरी को फ़रोग़ देना शुरू कर दिया। और इन सब के अलावा ये एक बहुत बड़ा बहरूपिया भी था। इसने अपनी पूरी लाइफ में पचास रूप बदले हैं। और दोस्तों, ये लोगों से इस तरह बातें करता कि उन्हें एक काम के लिए आमादा करके ही छोड़ता था। और इसने ऐसे बहुत बड़े बड़े लोगों पर भी अपने हाथ साफ किए थे। दोस्तों, उस दौर में जो लोग बाहर से आकर इंडिया के ताजमहल को देखने आते थे, लाजमी बात है दोस्तों, अंग्रेज़ यहाँ उस दौर में बहुत ज़्यादा आते थे, तो ये उन पर ही ये ट्रिक आजमाता था। एक गवर्नमेंट अफसर बनकर एक छोटा सा दफ्तर खोल देता था और उन लोगों से ये कहता कि इंडियन गवर्नमेंट ताजमहल को बेचना चाहती है। दोस्तों, इसने ऐसे बहुत से अंग्रेज़ों के साथ ऐसा किया है। दोस्तों, ये बहरूपिया जाली सिग्नेचर करने में और जाली कागजात बनाने में बहुत ज़्यादा माहिर था।
तो ये लोगों से एडवांस रकम लेकर गायब हो जाता था। जैसे किसी से ताजमहल के लिए एडवांस रकम ले ली और बाद में उनको नज़र भी नहीं आता था ये। और दोस्तों एक और बात, ये तो फिर भी समझ आता है, लेकिन दोस्तों इसने एक बार एक अंग्रेज़ को इंडिया की पार्लियामेंट तक भी बेच दी थी। दोस्तों ये बहुत हैरत अंगेज़ बात है, लेकिन दोस्तों इस दौर में अगर आप किसी से ये बात करें कि इंडियन गवर्नमेंट इंडिया की पार्लियामेंट को और ताजमहल को बेचना चाहती है, तो दोस्तों वो लोग हम पर हंसेंगे, क्योंकि दोस्तों उस दौर में ना ही इंटरनेट जैसी कोई सहूलत मौजूद थी, ना ही इतना कोई मीडिया भी पावरफुल हुआ करता था। तो दोस्तों इसी तरह इसने ताजमहल को तीन दफ़ा टूरिस्ट को बेच दिया था। और दोस्तों इसके अलावा इसने इंडिया के लाल किले को भी एक दफ़ा किसी अंग्रेज़ टूरिस्ट को बेच दिया था। उससे एडवांस पेमेंट लेकर ये बंदा फ़रार हो चुका था। लेकिन दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि जुर्म कभी छुपता नहीं है, आखिरकार दोस्तों ये पकड़ा गया और इसे 113 साल कैद की सज़ा सुनाई गई। लेकिन दोस्तों ये जेल में ही बहुत दफ़ा जेल से भी फ़रार हो चुका था और पुलिस वालों को तो चकमा देना इसके बाएं हाथ का खेल था। फिर दोस्तों एक दफ़ा तो इसने हद ही कर दी थी, एक पुलिस वाले की वर्दी चोरी कर कर पहन कर ये जेल से बाहर फ़रार हुआ। दोस्तों कुल मिलाकर इसने 20 साल जेल में गुजारे। दोस्तों इस फ्रॉड को आखिरी दफ़ा उन्नीस सौ छियानवे में पकड़ा गया था। दोस्तों एक दफ़ा तो इस फ्रॉड ने बीमारी का बहाना बनाकर दिल्ली के रेलवे स्टेशन से ही फ़रार हो गया। फिर दोस्तों दिल्ली रेलवे स्टेशन से भागने के बाद नटवरलाल आज तक किसी को भी नहीं मिला। और दोस्तों ये बंदा मरा है या नहीं ये भी कोई नहीं जानता। तो दोस्तों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी जाकर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। तो दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस वीडियो के मुतल्लिक अपनी राय का इजहार कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर करें। अब मैं मिलूँगा आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।